दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों से बात करेंगे इन्फिनिक्स की एक और नई फ़ोन के बारे में जो कि बहुत जल्द इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा और इसका कुछ लीक और रिमर निकल के आ चुका है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों से बात कर लेते हैं infinix hot 13 5G के बारे में जो कि बहुत जल्द इंडियन मार्केट में लॉन्च होगा और इस फ़ोन की प्राइस, लॉन्च डेट और इस फ़ोन का प्रोसेसर क्या है, इस फ़ोन की डिस्प्ले कैसी होने वाली है, इस सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो को अगर लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो मैं आप लोगों के लिए सबसे पहले लेके आते रहता हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। दोस्तों सबसे पहले हम इस फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में बात कर लेते हैं। तो बैक में आपको पॉलीकार्बोनेट की बैक मिलेगी जो कि मैट फिनिश के साथ देखने को मिलेगा। इसके साथ आपको triple rear camera, LED flash और इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग इस फ़ोन में देखने को मिल जाएगी। और इसके साथ आपको फ्रंट साइड के बारे में बात कर लेते हैं तो फ्रंट में आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंच की आपको full H D plus I P S panel देखने को मिल जाएगा जो कि ट्वेंटी इस टू नाइन के एस्पेक्ट रेशियो के साथ ये डिस्प्ले आएगी। और इसके साथ गोरिल्ला का गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी आगे की तरफ आपको देखने को मिलेगा। और दोस्तों इसके साथ इस फ़ोन की अगर प्रोसेसर के बारे में बात कर लेते हैं तो इस फ़ोन में आपको Dimensity 810 का आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जो कि एक मीडियाटेक का Dimensity 810 का प्रोसेसर है जो कि एक 5G processor है, जिसमें कि आपको काफ़ी अच्छा मज़ा आपको इस प्रोसेसर के साथ मिलेगा। और दोस्तों इसके साथ इस फ़ोन के रैम रेट के बारे में बात कर लेते हैं तो इस फ़ोन में आपको फोर जी बी और सिक्स जी बी का रैम रेट मिलेगा और स्टोरेज में आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी तक का Internal Storage देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों इसके साथ इस फ़ोन की अगर कैमरा के बारे में बात कर लेते हैं तो कैमरा में आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का Triple रियर कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा इस फ़ोन में। और इसके साथ अगर सेल्फी कैमरा कैमरा के बारे में बात कर लेते हैं तो सेल्फी में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी इस फ़ोन में देखने को मिलेगा, जिससे कि आप ऐसा इन्फिनिक्स बताता है कि, कि फोर के तक का वीडियो रिकॉर्डिंग आप इस, इस कैमरा से कर पाएंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इन्फिनिक्स फोर के तक का वीडियो रिकॉर्डिंग का मज़ा दे पाएगा। और दोस्तों इसके साथ इस फ़ोन के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बात कर लेते हैं तो एंड्रॉयड, Android 12 के इंटरफेस के साथ ये फ़ोन इंडिया में लॉन्च होगा। और लास्ट में इस फ़ोन की बैटरी के बारे में बात कर लेते हैं तो बैटरी में आपको चौंसठ सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी, जो कि 33 वाट के सुपर फास्ट चार्जिंग आपको बॉक्स में देखने को मिलेगा इन्फिनिक्स के तरफ से। और लास्ट में इस फ़ोन की प्राइस और लॉन्च डेट के बारे में बात कर लेते हैं तो ये फ़ोन दोस्तों सत्रह हज़ार के आसपास इस फ़ोन का प्राइस रहने वाला है और ये मई के महीने में इंडिया में लॉन्च होगा। तो दोस्तों इतने कम प्राइस में इतना अच्छा फीचर इन्फिनिक्स काफ़ी अच्छा काम कर रहा है 5G के मामले में। तो दोस्तों बस आपको ये फ़ोन के बारे में क्या है कहना आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। इस वीडियो को अगर लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो मैं आप लोग के लिए सबसे पहले लेके आते रहता हूँ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।